हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजीव फ्रॉम RajTech। आज हम देखेंगे एक्सिस बैंक का जो Axis Direct account, मतलब एक्सिस बैंक का जो Trading एंड Demat account, उसको बंद कैसे करें। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, आपको एक मेल करना होगा। पहले तो आप एक्सिस बैंक का जो शेयर अकाउंट है, मतलब Axis Direct account, उसको बंद करने के लिए आपको एक ही मेल करना होगा। एक मेल में आपका सब कुछ बंद हो जाएगा, मतलब आपको सिर्फ एक्सिस बैंक का जो Demat account उसको बंद करना है। ठीक है, एक्सिस बैंक मतलब कोई भी शेयर अकाउंट में क्या होता, एक अकाउंट होता है Trading account, एक होता है Demat account. ठीक है, तो Demat account बंद करने से आपका Trading account डीएक्टिवेट हो जाता है। ठीक है, तो इसलिए क्या करना होगा, आपको एक्सिस बैंक का जो Demat account उसको बंद करना होगा। ठीक है, क्लोज करना होगा। उसके लिए आपको एक मेल करना होगा। मेल आईडी इधर है, मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, dp.operations@axisbank.com। ठीक है, axisbank.com, इसमें आपको जाना होगा, जाना होगा सॉरी, इसमें आपको एक मेल सेंड करना होगा। क्या सेंड करना होगा, आपका जो एक्सिस बैंक का एक क्लाइंट आईडी होता, Demat account का एक क्लाइंट आईडी होता, वो क्लाइंट आईडी देकर आपको एक मेल सेंड करना होगा। आप दो तीन चीज़ दे सकते हो, आपका जो पैन आईडी, पैन नंबर है, ठीक है, पैन नंबर है वो उस वो मेंशन करना करके आप PAN number, date of birth and client ID, ये दो तीन चीज़ आप एक साथ करके आप dp.operations@axisbank.com इसमें आपको मेल करना होगा और रिक्वेस्ट करना होगा आपको जो अकाउंट है उसको बंद करने के लिए। ठीक है, उसके बाद आपको क्या होगा, उसके बाद डीपी ऑपरेशन से एक मेल आ जाएगा, डियर मिस्टर दास, जैसा मेरा आया, तो एक वो एक कुछ टाइम लेता है, दो दिन, दो दिन में वो क्या होता, जो Demat account है वो बंद हो जाता। ठीक है, और आपका जो Trading account है वो वन वीक लगता, उसके बाद वो भी डीएक्टिवेट हो जाता। तो ऐसा करके आप Demat account बंद कर सकते हो। तो अगर आपको मेल चाहिए, मतलब मेल का ड्राफ्ट चाहिए, सैम्पल कॉपी, तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, उसमें जाकर आप मेल एक कॉपी लेकर उसको चेंजेस करके आपका जो पैन नंबर है, आपका जो क्लाइंट आईडी है, उसको देकर आप वो कॉपी करके सेंड कर सकते हो। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए। और अगर कुछ चार्जेस काटा तो उसके लिए क्या करना होगा, आ, मेरा भी चार्ज काटा उसको कैसे रिफंड किया उसको नेक्स्ट वीडियो में मैं दिखाऊंगा। ठीक है, आज इतना ही, थैंक यू फॉर वॉचिंग।